Hey guys, welcome back to my channel. मैं हूं Akanksha. आज के वीडियो में बात करने वाले हैं कि कैसे tea tree oil को यूज़ करके आप अपने स्किन रिलेटेड बहुत सारी प्रॉब्लम से छुटकारा पा सकते हैं। तो बहुत सारी मेडिसिन्स मार्केट में अवेलेबल हैं, बहुत सारे ऐसे ट्रीटमेंट्स अवेलेबल हैं जो स्किन से acne की प्रॉब्लम को, pimple की प्रॉब्लम को दूर करते हैं। पर होता क्या है कि आपके acne की प्रॉब्लम तो चली जाती है पर दाग धब्बे हो जाते हैं, स्किन से ड्राई होने लगती है, बहुत सारी प्रॉब्लम्स आ जाती हैं। तो अगर आप चाहते हो कोई नेचुरल तरीका जो आपकी स्किन से acne pimple की प्रॉब्लम को दूर करे, साथ ही साथ उससे होने वाले दाग धब्बे, blackheads, whiteheads, open pores, ये सारी प्रॉब्लम्स को भी ख़त्म करे, तो tea tree oil एक सबसे ज़्यादा इफ़ेक्टिव वे है। इसके साइड इफ़ेक्ट्स की बात करूँ तो साइड इफ़ेक्ट्स भी इसके कुछ नहीं है, पर अगर आपकी senstive skin है और अगर आपको बहुत ज़्यादा तीखी frangrance से प्रॉब्लम है तब आप इसको यूज़ ना करें, नहीं तो कोई भी skin type हो और कोई भी इन्फेक्शंस वगैरह हो, आप इस tea tree oil को यूज़ कर सकते हैं। tea tree oil बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव होता है, इसमें एंटीसेप्टिक प्रॉपर्टीज़ होती हैं, एंटी माइक्रोबियल प्रॉपर्टीज़ होती हैं और एंटी फंगल प्रॉपर्टीज़ होती हैं, जिससे कि स्किन पे जो भी बैक्टीरियाज होते हैं स्किन को डैमेज करते हैं उनसे ये फाइट करता है और आपकी स्किन को हेल्दी बनाता है, ग्लोइंग बनाता है। Tea tree oil के BENEFITS तो बहुत सारे हैं, पर अगर आप इसको सही तरीके से यूज़ नहीं करेंगे या फिर किसी अच्छे tea tree oil में आप इन्वेस्ट नहीं करते हो तो आपको उसके प्रॉपर रिजल्ट्स नहीं मिलेंगे। मैं जिस tea tree oil का यूज़ करती हूँ वो है ये, और ये मैंने केरला से परचेज़ किया है। ये oil of tree tea tree इसमें लिखा हुआ है और कुछ ज़्यादा कुछ नहीं इसका नाम दिया हुआ है। पर जब भी मैं किसी भी हिल स्टेशन जाती हूँ वहाँ से एसेंशियल ऑयल्स, केसर और स्पाइसेस ज़रूर परचेज़ करती हूँ, क्योंकि वहाँ के जो सारी चीज़ें होती हैं बहुत ही ज़्यादा प्योर होती हैं और इनकी frangrance से ही पता चल जाता है कि ये कितनी ज़्यादा प्योर और इफ़ेक्टिव होंगी। मार्केट में अवेलेबल tea tree oil की बात करूँ तो मैं नायका का और Good Vibes का, खादी का, ये सारे ऑयल्स यूज़ कर चुकी हूँ। ये भी काफ़ी अच्छे हैं, पर इससे कंपेयर किया जाए तो इसकी बात ही अलग है। मतलब इसको यूज़ करने के बाद मेरी स्किन इतनी ज़्यादा अच्छी हो गई है और इतनी जल्दी अगर कोई प्रॉब्लम हो भी जाती है तो ये इसको दूर कर देता है। बात करते हैं मैं अपनी स्किन पे कैसे tea tree oil को यूज़ करती हूँ और मुझे इसके बहुत ज़्यादा अच्छे रिजल्ट्स मिलते हैं।
भी मुझे
कभी-कभी बहुत बड़े-बड़े pimple हो जाते हैं, उनमें पस हो जाती है या फिर बहुत ज़्यादा स्वेलिंग हो जाती है, रेडनेस हो जाती है, तो मैं क्या करती हूँ डायरेक्ट ही आ, किसी भी ईयरबड में tea tree oil लेके उसके ऊपर अप्लाई कर लेती हूँ। पर ये आपको तब करना है जब आपका pimple बहुत ज़्यादा बड़ा हो। छोटे-छोटे पिंपल्स के लिए ऐसे आप अप्लाई डायरेक्ट अप्लाई नहीं कीजिए और पूरे फेस पे भी आप tea tree oil को डायरेक्ट अप्लाई नहीं कर सकते हैं, क्योंकि ये इतना स्ट्रॉन्ग होता है, हो सकता है आपकी स्किन भी इससे बर्न हो जाए।
दूसरा जो तरीका है जो मुझे सबसे ज़्यादा पसंद है और मैं ज़्यादातर ज़्यादातर क्या आजकल तो रोज़ मैं ऐसे ही यूज़ कर रही हूँ, वो ये कि आप किसी भी एलोवेरा जेल में इसको मिक्स करके अपने फेस पे अप्लाई कर सकते हैं। तो मैं ऐसे बना के रख लेती हूँ जिससे मुझे रोज़ रोज़ मिक्स करने की ज़रूरत नहीं रहती है। तो मैं इधर काया यूथ का एलो एलोवेरा जेल यूज़ कर रही हूँ। आप जो भी एलोवेरा जेल यूज़ करना चाहें, जो भी आपको सूट करता है, आप वो ले सकते हैं। तो क्वांटिटी मैं बताने के लिए यूज़ कर रही हूँ कि इतना जब आप क्वांटिटी लेंगे एलोवेरा जेल की तो आपको उसमें एक से दो ड्रॉप ही यूज़ करने हैं, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, इसलिए मैं एक दो ड्रॉप यूज़ कर रही हूँ। आप किसी मार्केट का लेते हैं tea tree oil तो उसमें तीन ड्रॉप्स मिक्स कर लीजिए इतनी क्वांटिटी पे, उससे ज़्यादा मिक्स नहीं करना है। ये तैयार हो गया आपका मॉइस्चराइज़र एक्ने प्रोन स्किन के लिए, ऑयली स्किन के लिए आप इसको आराम से यूज़ कर सकते हो। आपकी स्किन से सारे acne pimple सबको दूर कर देगा, दाग धब्बों को दूर कर देगा। और आप इसको डे में भी यूज़ कर सकते हैं, नाइट में भी मॉइस्चराइज़र के जैसे इसको यूज़। अगर आपको बैक पे acne का प्रॉब्लम है या फिर हाथ में भी छोटे छोटे दाने हो जाते हैं, थाइस पे दाने हो जाते हैं, कई बार वैक्सिंग के बाद दाने हो जाते हैं, रेज़र करने के बाद छोटे छोटे दाने हो जाते हैं, तो ऐसे में आप अपने जो भी बॉडी लोशन यूज़ करते हैं उसमें tea tree oil की एक दो ड्रॉप्स मिक्स करके अपने पूरे बॉडी पे अप्लाई कर सकते हैं।
कर सकते हैं।
जो भी इन्फेक्शंस रहेंगे आपकी बॉडी पे सबको ये दूर कर देगा। दानों को तो स्पेशली जो छोटे छोटे दाने हो जाते हैं, रैशेज़ हो जाते हैं, उनको बहुत ही अच्छे से ये ट्रीट। और जो तरीका है जो आजकल मैं यूज़ कर रही हूँ वो ये कि जब भी मैं स्टीम लेती हूँ तो एक दो ड्रॉप tea tree oil की मिक्स कर देती हूँ और उससे स्टीम लेती हूँ।
एक करता है।
इससे होता क्या है, जो भी pores हैं वो बहुत अच्छे से क्लीन हो जाते हैं और tea tree oil की गुडनेस भी मिल जाती है, जो कि स्किन पे होने वाली जो भी प्रॉब्लम्स हैं उनको बहुत अच्छे से ट्रीट करता है। तो आप भी ये करके ज़रूर देखिए। अब बात करते हैं ड्राई स्किन वाले कैसे tea tree oil को यूज़ कर सकते हैं। ऐसा बिल्कुल नहीं है कि acne की प्रॉब्लम सिर्फ ऑयली स्किन वालों को ही होती है। कई बार ज़्यादा ड्राइनेस के कारण ड्राई स्किन वालों को भी acne की प्रॉब्लम होने लगती है। ऐसे में वो लोग भी tea tree oil को यूज़ करके अपने acne की प्रॉब्लम को दूर कर सकते हैं। अगर आप फेस पे कोकोनट ऑयल, ऑलिव ऑयल और कैस्टर ऑयल, ये सारे करियर ऑयल्स यूज़ करना पसंद करते हैं, ये ऑयल्स आपके फेस पे सूट करते हैं, तो आप इसमें एक दो ड्रॉप tea tree oil की मिक्स करके अच्छे से मसाज कर लीजिए। और आप चाहें तो रात भर लगे रहने दे सकते हैं या फिर आप दो तीन घंटे लगे रहने दीजिए और वॉश कर लीजिए। इससे आपकी जो भी acne की प्रॉब्लम है वो दूर होगी, साथ ही साथ ये बहुत अच्छे से आपके फेस को हाइड्रेट करेगा, मॉइस्चराइज़ करेगा।
आप tea tree oil को किसी भी क्रीम में, मॉइस्चराइज़र में, ऑयल्स में यूज़ कर सकते हैं। बस याद रहे कि जिस भी चीज़ में आप इसको मिक्स कर रहे हो वो ऑर्गेनिक होनी चाहिए, वो प्योर होनी चाहिए। ऐसा नहीं है कि आप जो मार्केट में मेडिसिन्स हैं, जो भी एसिड्स होते हैं, फेशियल एसिड्स होते हैं जैसे रेटिनॉल वगैरह, इसमें मिक्स करके आप इसको यूज़ नहीं कर सकते। बाकी सारी ऑर्गेनिक चीज़ों में आप इसको मिक्स करके यूज़ कर सकते हैं, इसके BENEFITS ले सकते हैं। अगर आपकी एक्ने प्रोन स्किन है और अगर आपने tea tree oil अभी तक यूज़ नहीं किया है तो एक बार इसको यूज़ करके ज़रूर देखो। मार्केट में जितने भी प्रोडक्ट्स मिलेंगे और वो ये क्लेम करते हैं अगर कि वो आपके एक्ने की प्रॉब्लम को दूर करेंगे, आपके दाग धब्बे दूर करेंगे, तो उनमें tea tree oil मिक्स होता ही है। अब मार्केट में तो रोज़ ही नए नए प्रोडक्ट्स आते रहेंगे, तो आप कहाँ तक नया नया प्रोडक्ट परचेज़ करोगे। इससे अच्छा है कि एक अच्छे से tea tree oil में इन्वेस्ट करो और उसको कई तरीक़ों से आप यूज़ कर सकते हो। आई होप आज का ये वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया तो जल्दी से लाइक, सब्सक्राइब, शेयर कर दीजिए। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।